आज फिर से एक नए वीडियो के साथ जो कि टेंथ क्लास का मोस्ट इंपोर्टेंट इसमें चालीस ऑब्जेक्टिव लेकर के आए हैं, जो कि वीडियो में आप लगातार बने रहेंगे और देखिए कि आपका चालीस में कितना सही हो पाता है। एक बार जरूर आप कमेंट बॉक्स के साथ आप शेयर करेंगे। तो आइए देखते हैं फर्स्ट नंबर प्रश्न क्या कह रहा है। फर्स्ट नंबर प्रश्न कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ठीक है ना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर ए नंबर होगा, ए ओ ह्यूम इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और यदि प्रत्येक विषय का आप चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव नहीं देख पाए हैं तो एक बार जरूर प्ले लिस्ट का प्ले लिस्ट आप चेक करेंगे, क्योंकि वहां से बेहतरीन एकदम ऑब्जेक्टिव बना हुआ है और प्रत्येक चैप्टर वाइज आप देख सकते हैं। तो आइए सेकेंड नंबर प्रश्न का रहा है, गांधी जी ने सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया? गांधी जी ने सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा, चंपारण में किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। तीसरा नंबर प्रश्न, देखिए तीसरा नंबर प्रश्न क्या करा है कि ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना किस वर्ष हुई? ठीक है, तो तीसरा का आंसर क्या हो जाएगा? इसका बीस नंबर बी नंबर आंसर हो जाएगा, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में ये स्थापना किए थे। ठीक है, चलिए थर्ड चौथा नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। चौथा नंबर प्रश्न करा है रंपा विद्रोह कब हुआ? ठीक है ना, रंपा विद्रोह कब हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा, उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में रंपा विद्रोह हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, पांचवा नंबर प्रश्न। और देखिए पांचवा नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार कब और किसने किया? ठीक है ना, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार कब और किसने किया था? तो पांच का आंसर क्या हो जाएगा? पांच का आंसर सी नंबर हो जाएगा, जेम्स हॉरग्रीव्स ने किया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि छठा नंबर प्रश्न है। और देखिए छठा नंबर प्रश्न क्या करा है, सिंहली को किस देश की राजभाषा घोषित किया गया है? ठीक है, सिंहली को किस देश की राजभाषा घोषित किया गया है? तो छह का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा, श्रीलंका को घोषित किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। सातवां नंबर प्रश्न क्या करा है, बिहार को पृथ्वी राज्य का दर्जा पृथ्वी राज्य का दर्जा कब दिया गया? ठीक है, तो सात का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा, उन्नीस सौ बारह में दिया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि आठवां नंबर प्रश्न। और देखिए आठवां नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, आधुनिक शहर सबसे पहले कहां बसने शुरू हुए थे? ठीक है ना, आधुनिक शहर सबसे पहले कहां बसने शुरू हुए थे? तो इसका आंसर देख लेंगे हम। आठ का आंसर क्या होगा? आठ का आंसर सी नंबर होगा, इंग्लैंड इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि नौवां नंबर प्रश्न। और देखिए नौवां नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, गिरमिटिया किसे कहते हैं? ठीक है ना, गिरमिटिया किसे कहते हैं? तो नौ का आंसर क्या होगा? ए नंबर हो जाएगा, अनुबंधित मजदूर को कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि दसवां नंबर प्रश्न हमें क्या कह रहा है, दसवां नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से कौन पंचायती राज व्यवस्था का दूसरा स्तर है, ठीक है ना। तो दस का आंसर क्या होगा, दस का आंसर जो है वो सी नंबर हो जाएगा, पंचायत समिति इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, ग्यारह नंबर प्रश्न। वीडियो अच्छा लग रहा है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते चलेंगे। ग्यारह नंबर प्रश्न कह रहा है गेहूं के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, ठीक है ना। गेहूं के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, ग्यारह का आंसर क्या होगा, बी नंबर द्वितीय स्थान है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि बारह नंबर प्रश्न। और देखिए बारह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, बिहार में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए कितने सीटें आरक्षित है, ठीक है ना। बिहार में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए कितने सीटें आरक्षित है, तो बारह का आंसर क्या हो जाएगा, बारह का आंसर ए नंबर हो जाएगा, पचास परसेंट सीट महिलाओं के लिए आरक्षित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। तेरह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, निम्न तलीय जल जमाव वाले क्षेत्र को कहा जाता है, ठीक है ना। निम्न तलीय जल जमाव वाले क्षेत्र को कहा जाता है, तो तेरह का आंसर क्या होगा, तेरह का आंसर ए नंबर होगा, वेटलैंड कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, जो कि चौदह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, सबसे बड़े पशु मेला का आयोजन किया जाता है, सबसे बड़े पशु मेला का आयोजन किया जाता है, कहाँ किया जाता है, तो चौदह का आंसर क्या होगा, ए नंबर होगा, सोनपुर में किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि पंद्रह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, इनमें कौन चिपको आंदोलन से संबंधित है, इनमें कौन चिपको आंदोलन से संबंधित है, तो पंद्रह का आंसर क्या होगा, पंद्रह का आंसर सी नंबर हो जाएगा, सुंदरलाल बहुगुणा इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि सोलह नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। सोलह नंबर प्रश्न कह रहा है मेटरनिख कौन था, ठीक है ना, मेटरनिख कौन था, तो सोलह का आंसर क्या होगा, ए नंबर होगा, ऑस्ट्रेलिया का चांसलर मेटरनिख था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि सत्रह नंबर प्रश्न। और देखिए सत्रह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि महात्मा गांधी को चंपारण आने का निमंत्रण किसने दिया था, ठीक है ना। महात्मा गांधी को चंपारण आने का नियंत्रण किसने निमंत्रण किसने दिया था, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा, राजकुमार शुक्ल जो था वही महात्मा गांधी को निमंत्रण दिया था कि चंपारण में आने के लिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। अठारह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, अठारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ, ठीक है, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ, तो अठारह का आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कर रहा है। उन्नीस नंबर प्रश्न जो है वो कह रहा है हमें कि नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई, नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई, इसका आंसर जो है डी नंबर हो जाएगा, अठारह सौ चार में नेपोलियन संहिता को लागू किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, बीस नंबर प्रश्न। और देखिए बीस नंबर प्रश्न कह रहा है भारत में पहला भारत में पहला देसी जूट मिल किस शहर में स्थापित हुआ? ठीक है, तो बीस का आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा, कलकत्ता में सबसे पहले शुरू हुआ था, स्थापित हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों हम लोग बीस प्रश्न वहां तक अभी कर चुके हैं। अब जो है कि मात्र जो बीस प्रश्न जो बचा इसमें आपको मात्र पांच से छह मिनट मेरे साथ आपको टाइम देना है। तो देखिए इक्कीस नंबर प्रश्न करा है, जर्मन राइन राज्य का गठन किसने किया था? जर्मन राइन राज्य का गठन किसने किया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इक्कीस का आंसर जो है, इक्कीस का आंसर ए नंबर हो जाएगा, नेपोलियन बोनापार्ट इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि बाईस नंबर प्रश्न। और देखिए बाईस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कहां और कब हुआ था? अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब और कहां हुआ था? तो बाईस का आंसर क्या होगा? बाईस का आंसर जो है वो सी नंबर हो जाएगा, लखनऊ उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि तेईस नंबर प्रश्न। और देखिए तेईस नंबर प्रश्न कर रहा है, निम्नलिखित में से किसने पटना का नाम अजीमाबाद किया था? ठीक है ना, पटना का नाम अजीमाबाद किया, तो तेईस का आंसर क्या होगा? तेईस का आंसर डी नंबर हो जाएगा, अजी ने किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, जो कि चौबीस नंबर प्रश्न देखिए क्या करा है, नरोत्तम सिहानु कहाँ के शासक थे? नरोत्तम सिहानु कहाँ के शासक थे? इसका आंसर नंबर सी हो जाएगा, कंबोडिया के शासक थे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि पच्चीस नंबर प्रश्न। और देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत में न्यूनतम मजदूर कानून किस वर्ष पारित हुआ? ठीक है, भारत में न्यूनतम मजदूर कानून किस वर्ष पारित हुआ? तो पच्चीस का आंसर क्या होगा? पच्चीस का आंसर डी नंबर हो जाएगा, उन्नीस सौ अड़तालीस में पारित हुआ था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, छब्बीस नंबर प्रश्न। और देखिए छब्बीसवां प्रश्न क्या कह रहा है, यूरोपवासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं विज्ञान प्रेरणा का स्रोत है? तो छब्बीस का आंसर क्या होगा? छब्बीस का आंसर सी नंबर हो जाएगा, यूनान इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं जो कि सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म किस घटना से माना जाता है? ठीक है ना, किस घटना से माना जाता है? तो सत्ताईस का आंसर क्या होगा? सत्ताईस का आंसर डी नंबर हो जाएगा, फ्रांस की क्रांति को माना जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, सेडान युद्ध कब हुआ? ठीक है ना, सेडान का युद्ध कब हुआ था? अट्ठाईस का आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा, अठारह सौ सत्तर ईस्वी में सेडान का युद्ध हुआ था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, उनतीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कर रहा है, जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? ठीक है ना, जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में पूरा हुआ था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, जो कि तीस नंबर प्रश्न। और देखिए तीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, the history of the Laos Vietnam किसने लिखा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर बी नंबर हो जाएगा, फान बोई चाओ इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, तीस नंबर पर इकतीस नंबर प्रश्न।
अब मात्र दोस्तों यहाँ पर दस प्रश्न बचा है, जो कि आपको मात्र दो से तीन मिनट मेरे साथ आपको समय देना है। चलिए तो इकतीस नंबर प्रश्न कह रहा है सुंदरबन किस राज्य में है, ठीक है ना, सुंदरबन किस राज्य में है? तो इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में सुंदरबन है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। बत्तीस नंबर प्रश्न कह रहा है इनमें कौन लोहा का अयस्क है, ठीक है ना, इनमें कौन लोहा का अयस्क है। बत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा, हेमाटाइट इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, तैंतीस नंबर प्रश्न। और देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, इनमें कौन सा तैनिज उद्योग उद्योगों की जननी है। तो तैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, लोहा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। चौंतीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि निम्नांकित में किस खनिज के साथ प्राकृतिक गैस पाई जाती है, ठीक है। तो चौंतीस का आंसर क्या होगा, चौंतीस का आंसर सी नंबर हो जाएगा, पेट्रोलियम इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, जो कि पैंतीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि भारत के किस संस्था पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था, ठीक है। तो पैंतीस का आंसर क्या होगा, पैंतीस का आंसर जो है वो डी नंबर हो जाएगा, तारापुर इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, छत्तीस नंबर प्रश्न। और देखिए छत्तीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर विकसित है, ठीक है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर विकसित है। तो छत्तीस का आंसर क्या होगा, ए नंबर हो जाएगा, सतलज इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग, जो कि नेक्स्ट प्रश्न जो हमारा है वो सैंतीस नंबर प्रश्न है। और देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है, ठीक है ना, रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है। तो सैंतीस का आंसर क्या होगा, सैंतीस का आंसर ए नंबर होगा, जमालपुर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, जो कि अड़तीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन राज्य है, ठीक है ना, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से प्रथम प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है। तो अड़तीस का आंसर क्या होगा, अड़तीस का आंसर जो है वो बी नंबर हो जाएगा, महाराष्ट्र जो है इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, उनचालीस नंबर प्रश्न। और उनचालीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, तृतीकोरिन पतन किस राज्य में स्थित है। तो सैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा, सॉरी उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा, तो उनचालीस का आंसर जो है वो सी नंबर हो जाएगा, तमिलनाडु इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं, जो कि चालीस नंबर प्रश्न देखिए क्या कर रहा है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना महामार्ग इनमें से किस शहर को नहीं जोड़ता है, ठीक है। तो चालीस का आंसर क्या हो जाएगा, चालीस का आंसर जो है वो डी नंबर हो जाएगा, कोलकाता इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आपको चालीस में कितना सही हो पाया एक बार जरूर कमेंट बॉक्स के साथ आप शेयर करेंगे। वीडियो कैसा लगा ये भी आप शेयर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।